Vigyan aur hum में आप सबका स्वागत है। आज इस क्लास में हम तंत्रिका ऊतक के बारे में पढ़ेंगे आ, कि तंत्रिका ऊतक का स्ट्रक्चर क्या है और उसके क्या कार्य होते हैं, उसके बारे में हम आज इस क्लास में कवर करेंगे। तो यहाँ आप इस स्क्रीन में देख रहे होंगे, आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है। ये क्या है? यह तंत्रिका ऊतक यानी कि तंत्रिका ऊतक की एक कोशिका है, तंत्रिका कोशिका जिसको कि Neuron कहा जाता है। यह इसके जो सबसे पहले ये देख रहे होंगे, ये तंतुनुमा है, इसको क्या बोलते हैं? डेंड्राइट्स बोलते हैं ना। और ये इसके जो बेस में जो है इसको डेंड्रिन बोलते हैं। ये बीच में एक केंद्रक पाया जाता है और इस पूरे भाग को क्या बोलते हैं? साइटन बोलते हैं। इस पूरे भाग को क्या बोलेंगे? साइटन। और ये जो भाग है ये पूंछ के जैसा है, इसको क्या बोलेंगे? एक्सॉन। और एक्सॉन में ऊपर में क्या पाया जाता है? न्यूरोलिमा आच्छादन यानी कि न्यूरोलिमा शीत पाया जाता है। और इसके नीचे मज्जा आच्छाद यानी कि मलबरी शीत उसको कहा जाता है। और बीच बीच में ये कहीं कहीं झुका हुआ है, मुड़ा हुआ है, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं रेनबियर की नोड। और ये इसके नीचे ये तंतुएं फिर एक दूसरे से फिर निकली हुई होती है। जंतुओं के शरीर का मस्तिष्क, मेरुरज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड, तंत्रिका यानी कि नर्व्स, तंत्रिका ऊतक के ही बने होते हैं ना। Nervous tissue जो होती है वो क्या होती है? संवेदना स्टिमुलस को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में भेजने का कार्य करती है। संवेदना का अर्थ हुआ कि हम लोगों को ठंडा का एहसास होना, गर्म का एहसास होना या किसी चीज़ के चोट लगने का एहसास होना, यानी कि किसी चीज़ के भी एहसास होने का जो हम लोगों को पता चलता है इसी Nervous tissue के कारण ही पता चलता है। और इसका कार्य है कि इसका संदेश का दूसरे तक पहुंचाना, शरीर के दूसरे भाग से दूसरे भाग तक इसका संदेश को पहुंचाना। Nervous tissue की इकाई को क्या बोलते हैं? Neuron या nerve cell बोलते हैं। और Neuron के तीन भाग होते हैं, एक साइटन यानी कि सेल बॉडी जो हुआ, डेंड्रन और एक्सॉन। डेंड्रन पुनः शाखित होकर पतले पतले डेंड्राइट्स बनाता है जो आवेग को साइटन में लाता है और साइटन से आवेग को आगे की ओर फिर लंबी तंत्रिका तंतु जिसको कि एक्सॉन बोलते हैं, ये वाला जो है लंबा पूंछ की तरह, फिर उसमें एक्सॉन में फिर लेकर जाता है। फिर एक्सॉन के बाहरी कोमल आच्छद जो होते हैं न्यूरोलेमा है ना, जिसको कहते हैं, इसके नीचे होता है माइलिन या मज्जा शीथ। यह जगह जगह संकुचित होता है और इसको क्या बोलते हैं? रेनबियर की नोड बोलते हैं। साइटन के समूह को क्या बोलते हैं? गैंग्लिया कहते हैं।
अब देखिए इसमें synapse होता है। एक Neuron के एक्सॉन के अंतिम छोर की शाखाएं जो होती हैं दूसरे Neuron के डेंड्राइट से जुड़कर synapse बनाती है। आवेग का संचार हमेशा एक्सॉन की एक कोशिका से दूसरी कोशिका के डेंड्राइट्स तक होता है, न कि इसके विपरीत। यहाँ अब इस चित्र में समझिए, जैसे कोई आवेग आया, एक्सॉन से आया, फिर इसके कहाँ जाता है, डेंड्रन तक, डेंड्राइट से फिर डेंड्राइट्स तक जाता है, फिर इसके डेंड्राइट से फिर इसके डेंड्राइट्स में जाता है, फिर ये इस तरह से एक्सॉन में जाता है, फिर इस तरह से दूसरे nerve cell में इस तरह से आवेग का संचार होते रहता है। इसको क्या बोलते हैं, synapse बोलते हैं। इस तरह से ये हम लोगों का तंत्रिका ऊतक के बारे में आज हम लोगों ने पढ़ा कि यह आ, किस तरह से काम करती है और इसका मुख्य कार्य है, क्या कार्य है, संवेदना को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में भेजने का कार्य करती है। तो बस आज के लिए इतना ही। आ, अगली क्लास में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।